Assalamu alaikum दोस्तों आज कर हमारा टॉपिक है How to Choose Best Hosting in Pakistan पाकिस्तान में आप किस तरीके से एक अच्छी होस्टिंग खड़े सकते हैं और अगर आप होस्टिंग खड़ेने लगते हैं तो आपको किन बातों को ख्याल रखना चाहिए तो इस वीडियो को शुर्ट से लेका एंट तक देखते रहेगा तो चलिए दोस्तों कुछ आपको टिप बता देता हूं और एंट वे आपको बता हुआ कि आपने किस तरह वेब होस्टिंग को खरीदना है इसलिए वीडियो को लाजमी एंट तक देखना है और वीडियो को ज़्याद से ज़्यादा लाइक कर देना है तो चलिए शुरू करते हैं नमबर वन टिप सबसे बहले आपने वेब स्पेस देखनी है कि आपको कितनी वेब स्पेस चाहिए जीहां दोस्तों आपको एक जैकेट के एक्जैम्पल देता हूं बहुत बड़ी जैकेट है आप पर नहीं फिट आ रही है नहीं आप पर अच्छी लग रही है लेकि बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव है आपने वही वेब सेट पर इस एक्जैम्पल को अपलाई करना है कि आप वेब होस्टिंग लेते हैं है आपने नहीं ज一下 पर होसटिंग लेनी है नहीं जादि एक्सपेंसीव लेनी है ँतनी पर स्पेस लेनी है जो आप की वेबसेट के का टार्रेमेंट के मूताबिग के आगर आप उंपल गया अगर आप Kart honour है तो आप एक्सिम्पल सी वेब स्पेस 500 MB के लेने 1 GP के लेने आपको ज़्यादा बड़ी वेब होसिंग लेनी की ज़रूरत नहीं है अगर माशयला अगर आपका काम बढ़ जाता है तो आप उसको बाद में शिफ्ट कर सकते हैं दूसरी बड़ी वेब होस्टिंग के में तो अगर आपका सोफ्टर साइट है तो आपको बिगनर में थोड़ी लिंक चाहिए वेब स्पेस उसके पास जब आपके साइट चलनी शुरू होगे जब उसके बैंड़ी ज्यादा उसको फिर भी शिफ्ट कर सकते हैं इसलिए फर्स्ट आपने काम यह करना है कि आपने वेब स्पेस आपने रिक्वार्मेंट के मताबिक लेनी है दोस्तों जो दूसरी टिप यह है अनलिमिटेड डस्क नॉट अग्सिस्ट बहुत से लोग आपको कहेंगे अनलिमिटेड आपको वेब होस्टिंग हम देंगे मत जलके आप अनलिमिटेड डुमेंट इसमें होस्ट कर सकते हैं तो आपको उसका फाइदा नहीं होगा क्योंके आपको एक वेब सेट चिलानी है आपको ज्यादा वेब होस्टिंग लेने की ज़ूरत नहीं है वेब स्पेस लेने की अगर आपकी जो रिक्वार्मेंट है वन इसमाल होड़ी होगी वन जीपी इसमाल होड़ी कि अगर आप पांच छेसो पॉस्ट भी करते हैं वह दो तीन सू एमबे में जाएंगी तो आपकी जो पीछे उनीस जीपी जो स्पेस होगी उस सारी की सारी जायर जाएगी आपको फाइदा नहीं होगा और साल ऐसे गुदे जाएगा और आपको छेस साल सा हजार देने पाट जेंगे तो आपसे घुजारएगी है कि आप फिर कोई का रिकुरॉर्मेंट के मताबिक अपनी आपने खुद ही वेबोस्टिंग तलाश करनी है कि आपकी कितनी रिकुर्मेंट उस हिसाब से आप वेबोस्टिंग खरी दे हम चलते हैं दूस्तों जो अब अब टार मतलग होता है कि आप को कुछ Products इसी करती है कि हम चीप डिट पर आपको वेब भास्टिंg देंगे लेकिन रहीं क्यप आपने उसके सर्फर देखने का सर्फर कोंसा दे रहा हि अगर आप से सर्वर दे देता है वो आपको आप जैसे कि एक computer है वो P4 है अगर आप P4 को computer और I7 का computer आप उसको जो एक comparison है वो आप नहीं कर सकते क्योंकि P4 की speed कम होती है और जो I7 की speed जादा होती है और SSD की hard की speed जादा होती है जो दूसरी hard होती है उसकी स्पेड़ काम होती है, इसलिए आपने उसका सरवर देखना है, सरवर के requirements देखनी है, उस PC पर कौन कौन सी चीज़ें लगी होई है, सेस्ट हार लगी होई है, तो आपको अच्छी quality का सरवर दे रहा है, कि नीच दे रहा है, अगर low quality का सरवर होगा, तो आपकी जो स्पीड होगी वो डाउं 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 स्लो डाउं हो जाएगी और कभी कबार आपका जब जादा से जादा यूजर बढ़ने की कोशिश करेगा तो आपकी साइड पर एक मैसेज हो जाएगा नोट रिस्पॉंटिंग तो इस तरह मुझे फेल्बुक पे मैंने काफी एडर के देख रहा होता हूं लोग करते हैं कि यार यह मैसीज आ रहा है कि हमें कैसे सॉल्व करें तो दोस्तों को आपकी वैबसेट की प्रोबलम नहीं होती है वो आपके सरवड की प्रोबलम होती है वो आपने खड़ीदा होता है वो आप से बागने लग जाता है इसलिए शूट से ही आप मेरी ऐसी वेबसेट लेंक जो आपको फाइदा दे और आपका गूगल पर रांक ज्यादा से बढ़े अगर आपका वो वो ऑस्तिंग अच्छी होगी तो आपको गूगल पर रंक भी जदा से जदा मिलेगा तो दोस्तों ये छोटी सी टिपस्टी जो मने आपको बताइए है अब दोस्तों हम आप चलते हैं कैसी वेबसाइट पर जो बगार किसी बैंक अकाउंट के आप को वैब होस्टिक परवाइड करेगी और अगर आपको किसी बाह नेम की वैबसाइट से तो आपको कस्टमर स्पोर्ड का एक नंबर दिया होता है तो आप सरुकाद पाकिसान में काफी लोगों को सकते हैं इस वेबसेट का नाम है m5host.com इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा वहां से आप इनके पैकेज देख सकते हैं यहां पर आपको सांद स्क्रीन पर शोग हो रहे होंगी यह इस तरह की है पांच-छे साल से काफी अची है और आप इस पर जाकर यह hosting और domain करे सकते हैं और इनकी मुझे जो sport इतनी अच्छी लगी है कि यह आप जो beginner लोग होते हैं उनको web hosting और domain आपस पर connect नहीं करने आती तो यह आपको connect भी करके लेंगे आप इन पर उर्दू में बात कर सकते हैं ना कि अगर आप English बहुत सकते हैं English में बात कर सकते हैं तो अगर यह बहुत ही अच्छी इनकी सर्विस है आप इनको यूज करें उमीद करता हूँ कि इनकी सर्विस आपको पसंद आएगी और आपको मेरी वीडियो भी पसंद आएगी अगर आप चाते है महिसा कि और भी आपके लिए tips लेकर आओं तो नीचे comment section में comment करके हमें ल कि इनकी सर्विस आपके और कि अ.